हेलो फ्रेंड्स, आज AjiOjiKitchen में मैं श्वेता आपका स्वागत करती हूँ। वैसे तो हस्बैंड को मैं रोज़ ही टिफ़िन रखती हूँ, पर आज उनके टिफ़िन का वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो देखिए, सबसे पहले मेरे को जो सब्ज़ी बनानी है उसके लिए मैंने लहसुन मिर्ची को कट कर लिया है और मैंने spring onion की सब्ज़ी बनाना है। spring onion मैंने रात में ही धो के उसे कट करके रखा था, क्योंकि सुबह सुबह बहुत हड़बड़ी रहती है, बच्चे स्कूल जाते हैं तो उनका भी टिफ़िन, हस्बैंड का भी टिफ़िन, इसलिए मैंने रात में ही spring onion कट की थी। अब कढ़ाई में मैंने तेल डाल लिया था, इसमें ज़ीरा, लहसुन और मिर्ची हम डाल लेंगे और जब लहसुन मिर्ची अच्छे तरीके से भुन जाएंगे तो जो spring onion है वो भी हम इसमें डाल लेंगे और इसे अच्छी तरीके से हम भून लेंगे। spring onion की सब्ज़ी के साथ मैं आज बेसन वाली मिर्ची भी रखने वाली हूँ, तो इसके लिए मैंने बेसन को अच्छे से भून लिया है। इसे अगर कच्चा डाला तो कच्चापन आएगा मिर्ची में, इसलिए हमें थोड़ा सा इसे भून के डालेंगे तो एक सौंधापन आएगा। और हमें अपने spring onion की सब्ज़ी को भी भूलना नहीं है, इसे भी बीच बीच में चलाते रहना है। अब मैंने प्याज ले ली है और इसे भी हम एकदम बारीक ग्राइंड कर लेंगे, ग्रेट कर लेंगे, मतलब आपको जैसा भी लगे बहुत बारीक इसे ग्रेट करना है। और ये जो प्याज है वो हमारी स्टफिंग के काम आएगी। और आज बच्चों को मैं आलू का पराठा टिफ़िन में रखने वाली हूँ और नाश्ते में देने वाली हूँ, तो उसके लिए मैंने एक आलू ले लिया है और ये आलू बॉईल करके इसे छील लिया है और इसे पटेटो मैशर की मदद से मैश कर लेना है। अगर आपके पास मैशर नहीं है तो आप हाथ से भी इसे मैश कर सकते हैं। अब इसमें मैं थोड़ी सी प्याज को मिक्स कर लूँगी। अब प्याज के बाद हम इसमें डालेंगे धनिया पत्ती, लाल मिर्ची, धनिया पाउडर और नमक, और इसे भी अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। और ये हमारे आलू के पराठे की स्टफिंग तैयार हो गई है। अब हम आटा लगा लेंगे। आटे में मैं थोड़ी सी अजवाइन और नमक डाल के आटा लगाऊंगी। अजवाइन वाले पराठे मेरे बच्चों और हस्बैंड को बहुत अच्छे लगते हैं। मैं मैक्सिमम टाइम अजवाइन वाले पराठे ही बनाती हूँ। अब आटे में थोड़ा सा पानी डाल के इसे थोड़ा सा मिला के मैं इसे थोड़ी देर रख दूँगी ताकि ये सेट हो जाए। अब मैंने एक जार में लहसुन और मिर्ची का पेस्ट बना लिया है और अब ये जो पेस्ट है ना, ये हम बेसन वाली मिर्ची की स्टफिंग के लिए यूज़ करेंगे। अब इसी मिक्सर के जार को ना खाली करके थोड़ी सी मैं मूंगफली भी पीस लूँगी। अब जो मेरी प्याज की सब्ज़ी है वो अच्छी तरीके से हो चुकी है, तो इसमें मेथी पाउडर, मिर्ची, धनिया पाउडर, हल्दी और हींग डाल के इसे मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें पीसी हुई मूंगफली डाल लेंगे और अब इसे चला के थोड़ा और भून लेंगे और लास्ट में हम इसमें डालेंगे नमक। अब हमारी spring onion की सब्ज़ी एकदम बनके तैयार हो गई है। अब आटा भी सेट हो गया है, तो इसे एक बार और अच्छे से मिला लेंगे और फिर इसके बनाएंगे हम पराठे।
सबसे पहले मैं आलू का पराठा बनाऊंगी, क्योंकि मेरी बेटी का स्कूल का टाइम हो गया है तो उसे मुझे जल्दी से नाश्ता कराना है। तो ये जो मेरा आलू का पराठा है वो एकदम तैयार हो गया है और बेटी को आलू का पराठा या कोई भी पराठा बटर के साथ बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैं उसे ढेर सारे बटर के साथ ये आलू का पराठा दे रही हूँ। और टिफ़िन में जाएगा सिंपल पराठा सब्ज़ी के साथ। तो जब तक मेरी बेटी नाश्ता करेगी तब तक उसका टिफ़िन रेडी हो जाएगा। मैं हमेशा पराठे के अंदर सब्ज़ी रख के उसका रोल बना के टिफ़िन में बच्चों को पराठे रखती हूँ ताकि वो सब्ज़ी भी खाएं, और या तो फिर स्टफ़ पराठे रखती हूँ। तो देखिए इस तरीके से ना मैं पराठे का रोल बना लूँगी और उसको फॉइल में रैप करके बच्ची के टिफ़िन में रख दूँगी। ये सब्ज़ी पराठा तो लॉन्ग ब्रेक के लिए है और शॉर्ट ब्रेक में मैं मैक्सिमम टाइम बच्चों को बनाना रख देती हूँ। तो देखिए मेरी बेटी का टिफ़िन हो गया है रेडी। अब एक टिफ़िन और जाएगा जो मेरे छोटे बच्चे का है और वो नर्सरी क्लास में है, इसलिए उसको मैं आलू का पराठा रख रही हूँ और सिंगल पराठा रख रही हूँ। इसको भी मैंने कट कर लिया है ताकि वो ईज़िली इसे खा पाए और इसमें लगा दिया मैंने बटर और रैप करके मैं इसे भी टिफ़िन में रख दूँगी। तो मेरे बच्चों का टिफ़िन तो हो गया है रेडी, अब बचा हस्बैंड का टिफ़िन। Stuffed mirchi के लिए मैंने एक कढ़ाई में तेल ले लिया है, इसमें लहसुन मिर्ची का पेस्ट डाल लिया है और प्याज डाल के इसे थोड़ा शैलो फ्राई कर लूँगी और फिर इसे एक बाउल में निकाल लेना है। अब इसमें जो हमने बेसन भून के रखा था वो मिला लेंगे और आधे नींबू का रस मैंने इसमें डाल लिया है और मिर्ची लहसुन का जो बचा हुआ पेस्ट है वो भी हम इसमें डालेंगे। धनिया पाउडर डाल लेंगे, हींग डालेंगे, हरी धनिया और नमक डाल के इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे अगर हमें पानी लगता है तो, और जो कटा हुआ हमारा बचा हुआ प्याज है वो भी हम इसमें डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साइड करके अब हम मिर्ची को कट कर लेंगे। मिर्ची की ना हमें जो ऊपर से डंठल है वो निकाल लेनी है और जो इसके सारे बीज है ना वो भी मैं निकाल लूँगी, क्योंकि कभी-कभी ये मिर्ची बहुत तीखी रहती है। तो इसमें सारे बीज मैंने निकाल लिए हैं और अपने हिसाब से मैंने इसमें हरी मिर्ची डाली है। तो मेरी जो सारी मिर्चियाँ हैं ना वो कट चुकी हैं। अब जो स्टफिंग हमने तैयार की थी ना वो हम इसमें भर लेंगे। इसे आप साइड से भी कट करके स्टफिंग भर सकते हैं, पर आज मेरा मन हुआ तो मैंने इसे ऊपर से भरा है। और ये मिर्ची बनने के बाद बहुत ही टेस्टी लगती है, आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करना। सेम यही मसाले डाल के बहुत टेस्टी लगेगी आपको ये मिर्ची। अब एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल ले लेना है और सारी मिर्ची को इसमें जमा लेना है और हाई फ्लेम पे इसे थोड़ी देर पकने के लिए रखना है। अब एक गैस पे मेरे और मेरे हस्बैंड की चाय हो रही है।
अब जो मिर्ची है वो भी एक साइड से अच्छी तरीके से पक चुकी है, तो हम इसे पलटा देंगे और थोड़ी देर और पकने के लिए रख देंगे। अब जो ये मिर्ची है वो अच्छी तरीके से हो चुकी है और हम लोग की चाय भी उबल चुकी है। तो बस अब मैं कुकर लगा देती हूँ दाल चावल का और फिर हम दोनों चाय इंजॉय करेंगे। तो मैंने कुकर में पानी डाल लिया है और दाल चावल को अच्छे से धो के अब मैं कुकर में चढ़ा रही हूँ। तो मैंने पहले दाल रख ली है और चावल रख के इसमें थोड़ा सा मैं नमक डालूँगी और बस इसे सीटी होने के लिए गैस पे रख देना है। जब तक दाल चावल होंगे तब तक हम लोग की चाय भी हो जाएगी। तो मैंने चाय को भी छना ली है और ये काली मिर्ची और लौंग वाली चाय है, बहुत ही टेस्टी लगती है। अब चाय तो हम लोग की फिनिश हो गई है। अब दाल फ्राई करने के लिए मैंने लहसुन को कूट लिया है और थोड़ी सी मिर्ची काट ली है और कुकर भी ठंडा हो चुका है। तो बस अब मैं करूँगी दाल फ्राई, जो कि हस्बैंड को बहुत ही अच्छी लगती है लहसुन वाली दाल। तो इसके लिए ना मैंने एक कढ़ाई में तेल ले लिया है। अब इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा ज़ीरा, कड़ी पत्ता, कुटा हुआ लहसुन और मिर्ची। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो इसमें मैं डालूँगी लाल मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर और इसे भी अच्छी तरीके से भून लेना है। और फिर डालना है थोड़ा सा पानी और उबली हुई दाल। अब थोड़ा सा पानी इसमें मैं और डाल लूँगी और फिर इसमें डालूँगी थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार। और इसके बाद इसे बॉईल करने के बाद इसमें धनिया डाल देंगे और बस बॉईल कर लेंगे दाल को और दाल फ्राई तैयार हो चुकी है। अब दस बज चुके हैं और हस्बैंड के ऑफिस जाने का टाइम भी हो चुका है, तो मैं उन्हें जल्दी जल्दी से टिफ़िन दे दूँ। और अगर आप मेरे चैनल में ना नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको आज की टिफ़िन रेसिपी कैसी लगी। मैंने फ़र्स्ट टाइम अपने हस्बैंड का टिफ़िन शेयर किया है कि मैं उन्हें आज टिफ़िन में क्या-क्या रख रही हूँ, तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको रेसिपीज़ कैसी लगी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।